हेलो स्टूडेंट, तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। और आज की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें हमने कवर किया है टर्म वन सिलेबस को लेकर हमारे टॉप जो है 100 MCQ के जो क्वेश्चन है वो हम Class 10 मैथमेटिक्स में करने वाले हैं। और इम्पॉर्टेंट बात ये बता दूं कि बेसिक और स्टैंडर्ड दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि आपको भी पता है अगर आपने सैम्पल पेपर देखा है या फिर प्रीवियस ईयर पेपर देखा, सिर्फ और सिर्फ 19-20 का फ़र्क रहता है। इस वजह से जो है आपको बिल्कुल जो है, चाहे आप बेसिक के हो चाहे आप स्टैंडर्ड के हो, दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए सीरीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें से कई सारे जो क्वेश्चन है ना गाइस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, इसलिए सीरीज़ को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। स्टार्ट कर लेते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसमें बोला गया है two positive integers a and b can be written as. दो पॉजिटिव इंटीजर है जिसको हम ए को हम बोल रहे हैं एक्स की क्यूब वाई की क्यूब है, जबकि बी की वैल्यू जो है एक्स वाई की क्यूब है। दो, दोनों के दोनों प्राइम नंबर है, तो आपको एलसीएम फाइंड आउट करना है। नॉर्मल एलसीएम तो आप सभी को निकालना आता है, लेकिन जब इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो स्टूडेंट जो है थोड़े से घूम जाते हैं, लेकिन कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं लेना है। आपके पास ए की वैल्यू क्या है, एक्स की क्यूब वाई की क्यूब, और उस, उसके बाद बी की वैल्यू क्या है आपके पास, एक्स और वाई की क्यूब, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो ना जब भी आपको इन दोनों का एलसीएम निकालना हो तो आपको कुछ भी ध्यान नहीं देना है। अगर एलसीएम निकालना है तो x की बड़ी पावर और y की बड़ी पावर ले लो। x की बड़ी पावर क्या है, x की क्यूब, और y की सबसे बड़ी पावर क्या है, y की क्यूब। तो यही जो है हमारा जो है एलसीएम आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। और ये हमें कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में, तो आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो गया। अगर आपसे एचसीएफ पूछ ले इसी क्वेश्चन में तो आप फिर उस केस में आप क्या करोगे, जितने भी आपके पास एक्स वाई जेड दिए हुए हैं उसमें सबसे स्मॉलेस्ट पावर लेंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको समझ में आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, three bell rings at the interval of four seven and fourteen minutes, all the three bells, जो तीनों uh, घंटी है वो छः बज छः बजे बज चुकी है, तो नेक्स्ट टाइम वो दोबारा से कब बजेगी। इस टाइप के क्वेश्चन में आपको जो है जो भी आपके पास चीज़ें दी हुई है ना, जैसे यहाँ पर फोर सेवन और फोर्टीन है, तो इसका हमें क्या करना है, इसका निकालना है हमें एलसीएम। एलसीएम जब हमारा निकल जाएगा, ठीक है ना, इसका जब आप एलसीएम निकालोगे तो एलसीएम कितना निकल जाएगा, क्या आ जाएगा, ट्वेंटी एट। मतलब दोबारा से वो जो वेल है ना छः बजे तो बजा ही था, फिर से अट्ठाईस मिनट के बाद फिर से तीनों एक साथ बजेंगे, तो सिक्स ट्वेंटी एट आपका सेकंड क्वेश्चन का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the smallest natural number by which twelve hundred should be multiplied so that the square root of the product is a rational number. इन्होंने कहा कि एक ऐसा स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर बताओ जिसको कि अगर हम ट्वेल्व हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना तो बाद में उसका स्क्वायर रूट निकाले तो एक रेशनल नंबर निकल जाए। इसका मतलब कि इस बारह सौ के साथ कुछ ऐसा मल्टीप्लाई करना है जिसकी वजह से ये जो नंबर है वो स्क्वायर नंबर हो जाए, ठीक है ना। अब बारह सौ का अगर अगर आप फैक्टराइजेशन करोगे ना तो कैसे आएगा, टू की पावर फोर और इसके अलावा फाइव का स्क्वायर आ जाएगा, लेकिन थ्री सिंगल आएगा, ठीक है ना। तो ये भी जोड़ियों में है, ये भी जोड़ी में है, ये जोड़ी में नहीं है, इसका मतलब कि इसको हमें थ्री से ही मल्टीप्लाई करना चाहिए। और जब ट्वेल्व हंड्रेड को थ्री से आप मल्टीप्लाई करोगे तो आ भी जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड, जिसका कि अगर हम रूट निकालेंगे तो छः छः छत्तीस सिक्स जो है आपका सिक्सटी हमारा यहाँ पर आ जाएगा आंसर। तो मतलब कि ये जो हमारा हमसे पूछा हुआ था किससे मल्टीप्लाई करना है, तो हमें थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ताकि हम इसे परफेक्ट स्क्वायर बना सकें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how after how many decimal places will the decimal expansion of this terminate. कितने जो है डेसिमल प्लेसेस के बाद ये जो डेसिमल एक्सपेंशन है टर्मिनेट हो जाएगा। मोस्ट एक्सपेक्टेड और हर बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, बट इसमें भी आपको कुछ नहीं करना, एमसीक्यू क्वेश्चन है, सिर्फ लॉजिक लगाना है, आंसर आपको ढूंढते जाना है, ठीक है ना। आपको कुछ नहीं देखना है, न्यूमिनेटर से तो मतलब होता नहीं है, डिनोमिनेटर में आप देख लो जो बड़ी पावर है, सबसे बड़ी पावर यहाँ पर कौन सी दिख रही है, टू की पावर फोर, फाइव की पावर थ्री है, तो बड़ी पावर कितनी है, फोर, तो फोर डेसिमल प्लेस के बाद ही ये टर्मिनेट हो जाएगा। तो फोर्थ क्वेश्चन का आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the value of the rational number this. इस रेशनल नंबर की वैल्यू निकालनी है, मतलब ले देखिए आपसे जो है चेक कर रहे हैं कि आपको ये रूट वूट निकालना आता है कि नहीं आता। जैसे आपका टू टू रूट फोर्टी फाइव है, तो इसको जो है ना हम आराम से निकाल सकते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन और नाइन फाइव ज़ा आपका फोर्टी फाइव, यहाँ पर ये रह जाएगा, ठीक है ना। और इसके अलावा इसको भी हम निकालना चाहें तो, तो जो आपका थ्री टू ज़ा सिक्स, मतलब कि थ्री यहाँ टू फिर से बाहर आ जाएगा और अंदर क्या रह जाएगा आपका रूट में फाइव हो जाएगा और नीचे तो टू रूट फाइव है ही। तो यहाँ से आ गया क्या सिक्स रूट फाइव और प्लस में ये जो है ऊपर भी आपका क्या है सिक्स रूट फाइव, तो six root five six root five आपका कितना हो जाएगा twelve root five. Twelve root five को अगर हम टू रूट फाइव से डिवाइड करेंगे तो रूट फाइव से root five cancel, two six जा ट्वेल्व, तो आंसर आपका कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the largest number that will divide this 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 to leaving remainder seven, eleven and fifteen respectively. ये जो इस लॉजिक को आप जरूर अपने दिमाग में सेट कर लीजिए कि कभी भी लार्जेस्ट बोले, मैक्सिमम नंबर बोले, तो हमेशा जो है ना उस क्वेश्चन में आप एचसीएफ निकालोगे, ठीक है ना। जब भी लार्जेस्ट और मैक्सिमम जैसी चीजें बोलेंगे, क्योंकि एचसीएफ का फुल फॉर्म भी क्या है आपका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। ओके, तो हाईएस्ट लार्जेस्ट मैक्सिमम ये सारी चीजें को आपको रिलेट करना है। अब इस क्वेश्चन में हमसे क्या बोला है कि जो है ना अब, अब आपको जो नंबर बताना है कि मतलब रिमाइंडर भी इतना बचना चाहिए, और रिस्पेक्टिवली बोला है मतलब कि थ्री जो नाइन्टी एट है उसमें से तो मुझे सेवन घटाना है, ठीक है ना। आ, ये आपका जो थ्री नाइन्टी एट है उसमें तो मुझे सेवन घटाना है, फोर थर्टी सिक्स में से मुझे इलेवन घटाना है और फाइव फोर्टी टू में से मुझे क्या घटाना है, फिफ्टीन घटाना है, ठीक है ना। इस तरीके से आपको जो है इनों का सब्सट्रैक्शन करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री नाइन्टी वन और यहाँ पर आ जाएगा आपका फोर ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फाइव ट्वेंटी सेवन। इन तीनों का निकालिए एच सी एफ और एच सी एफ निकल कर आएगा सेवनटीन, तो सेवनटीन ही वो लार्जेस्ट नंबर है जो कि इनों को डिवाइड करते हुए रिमाइंडर भी छोड़ेगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्होंने कहा कि नाइन्थ में टेंथ सॉरी टेंथ में इलेवेंथ में ट्वेल्थ में जो है इतने स्टूडेंट्स हैं, बस को इन्होंने हायर किया है और आपको बताना है मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट। फिर से वही वाली बात आ गई, मैक्सिमम पूछा, इसका मतलब हम क्या करेंगे, इन तीनों का डायरेक्टली एचसीएफ निकाल लेंगे, 312, 260 और 156 का। जब आप इसका हमसे क्या पूछा है, मैक्सिमम मैक्सिमम पूछा है तो मतलब हमें क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। जब आप इन तीनों का एचसीएफ निकालोगे तो आपका एचसीएफ जो है 52 निकल कर आएगा और वही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ज़्यादा यहाँ पर खोल के नहीं बता रही क्योंकि अब तक आपको सबको बेसिक क्लियर है, इसलिए जल्दी जल्दी जो हमें सीरीज को कंप्लीट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the HCF of 408 and 1032 is expressible in the form of, मतलब इन दोनों का जो भी एचसीएफ आएगा ना उसको हम इसके इक्विवेलेंट रख सकते हैं क्योंकि इसको इस वाले फॉर्म में एक्सप्रेस किया गया है, तो हमें जो है पी की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले 408 और 1032 इसका निकालें एचसीएफ। तो इसका जो आपका एचसीएफ है ना, जब आप निकालोगे किसी भी मेथड से आप निकालो जो भी आपको सुटेबल लगे, तो एचसीएफ तो इसका आ जाएगा क्या 24। ओके, इस 24 को इन्होंने क्या कहा कि जी इस 24 को ना हमने इस वाले फॉर्म में लिखा है 2064 प्लस में 408p जो है 24 के इक्विवेलेंट है। अब इसको कर, क्या कर दो, इसको लेकर सॉल्व कर दो, p को जो है ना आप इधर से लेकर जाओगे तो ये माइनस में चीज़ें हो जाएंगी, तो आपका p का जो वैल्यू है फाइनल आंसर वो माइनस फाइव आ जाएगा और माइनस फाइव हमारे बी ऑप्शन में है, तो बिल्कुल करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूक्लिड डिवीजन लेमा जो है जिसके अंदर दो positive integers A and B होते हैं तो यूनिक इंटीजर होता है इस तरीके से A is equal to B Q plus R होता है, जिसमें ए आपका डिविडेंड होता है, ए आपका डिविडेंड है, बी आपका डिवाइजर है, क्यू आपका क्वोशेंट है और आर आपका रिमाइंडर होता है। तो आपको बताना है इसमें से कौन सी कंडीशन जो है वो सही है, ठीक है। तो ये ये चीज़ हमसे पूछा हुआ है, तो ध्यान से देखो ना, तो रिमाइंडर या तो जीरो रहेगा या जीरो से बड़ा रहेगा, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखना, रिमाइंडर या तो जीरो रहेगा या जीरो से बड़ा रहेगा, लेकिन रिमाइंडर जो है ना वो हमेशा डिवाइजर से छोटा ही रहेगा, तो इस वजह से आपका क्वेश्चन नंबर नाइन का डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा find the greatest number of five digit. Five digit की वो सबसे बड़ी संख्या जो कि एट और नाइन से डिवाइड करें तो तो जो है ना फाइव रिमाइंडर भी देना चाहिए। बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन इन्होंने कर दिया, ठीक है ना, थोड़ी सी गलती और आप कर दोगे कांड। अब देखिए फाइव डिजिट का सबसे जो ग्रेटेस्ट नंबर है वो क्या आ जाएगा, five times nine, five times nine है और दोनों से डिवाइड होना चाहिए, इसका मतलब दोनों का एलसीएम निकालना पड़ेगा। एट और नाइन का अगर हम एलसीएम निकालेंगे तो जो है आपका एट और नाइन का एलसीएम सेवेंटी टू ही आएगा। अब आप क्या करो ना, इस सेवेंटी टू को इससे आप डिवाइड कर लो, ठीक है ना, आपका जो फाइव टाइम्स नाइन है जो कि पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या है उसको आप डिवाइड कर लो। जब डिवाइड कर लोगे ना तो आपके पास जो रिमाइंडर है, आप खुद भी करके देख सकते हो, बाकी मैं बता रही हूँ तरीका, जो रिमाइंडर बचेगा उसको इसमें से घटा दो, ठीक है ना। अब आपके पास ये जो फाइव टाइम्स नाइन है उसमें से हम क्या करते हैं सिक्सटी थ्री घटा देते हैं। जब आप सिक्सटी थ्री घटाओगे तो ये ट्रिपल नाइन थ्री सिक्स आएगा, लेकिन ये हमारा आंसर नहीं होगा। ऑप्शन में शायद आपको ये भी देखने को मिल सकता है, लेकिन ये हमारा ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि इन्होंने कहा है रिमाइंडर में भी फाइव आना चाहिए, तो ये तो कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा। तो फाइव अगर मुझे रिमाइंडर में चाहिए तो फाइव जोड़ देते हैं, तो छत्तीस और पाँच इकतालीस, तो आपका टेंथ क्वेश्चन का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the sum of the zeros of the quadratic polynomial. आपके जो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है इसका सम ऑफ जीरोस जो है ना वो आपको थ्री दिया हुआ है, तो आपको के की वैल्यू निकालनी है। बहुत ही simple question, sum of zeros हम सभी को पता है कि सम ऑफ जीरोस क्या होता है, माइनस बी अपॉन में ए, और यही सम ऑफ जीरोस की वैल्यू इन्होंने कितनी दे रखी है, हमें थ्री दे रखी है। ओके, अब अब यहाँ से मुझे माइनस बी अगर उठाना है तो माइनस एक इसका और यहाँ पर माइनस के है तो एक माइनस के यहाँ पे, और ए की वैल्यू थ्री है और यहाँ पर three three minus minus plus हो जाएगा तो ये के की वैल्यू क्या हो जाएगा आपका नाइन। तो इलेवेंथ क्वेश्चन का आपका बी ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है if one of the zeros of quadratic polynomial, इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का एक जीरोस अगर टू है तो आपको के की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। आ, ये भी आपका क्वेश्चन तो सिंपल ही है, लेकिन जो है आ, हो सकता है कंफ्यूजन आपको क्रिएट हो सकती है। जब भी आपको एक जीरोस दे दिया और के की इस तरीके से वैल्यू दे दी, इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि अगर इस इक्वेशन, इस पॉलिनोमियल में, इस इक्वेशन में अगर टू उसका जीरोज है, इसका मतलब कि अगर मैं x की जगह टू रखूं तो जो हमारा ये पॉलिनोमियल फंक्शन है वो ज़ीरो के बराबर आ जाना चाहिए, ठीक है ना। मतलब इसमें इसमें जहाँ जहाँ पे भी x है अगर हम ज़ीरो रखें तो ये जो पूरा जो है आपका वो ज़ीरो हो जाना चाहिए। तो x की जगह हम क्या रख, मतलब सॉरी x की जगह अगर हम टू रखेंगे तो ज़ीरो आ जाना चाहिए। तो x की जगह हम रख के देखते हैं तो आपका ये टू का स्क्वायर प्लस में थ्री इंटू टू प्लस में k is equal to zero, two two ज़ा फोर और थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस में k is equal to zero, तो k की वैल्यू जो है हमें क्या पता चल गया कि माइनस टेन आ गया और माइनस टेन जो है हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो गया। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा जो आपका ये वाला तो हमारा क्वेश्चन हो ही गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen, if the sum of zeros of quadratic polynomial is minus five and their product is c, मतलब कि अल्फा प्लस बीटा ये दिया हुआ है माइनस फाइव और अल्फा इंटू बीटा ये दिया हुआ है हमें सिक्स। हमें सिर्फ और सिर्फ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का इक्वेशन बनाना है, पर इसके लिए अगर आपके पास फॉर्मूला याद है तो ही आप कर पाओगे। और फॉर्मूला आप याद रखना, x square minus alpha plus beta x और प्लस में अल्फा इंटू बीटा। कभी भी आपको अगर जो अल्फा बीटा दे दिया ना तो आप इस वाले फॉर्मूले में पुट करके आसानी से जो है पर्टिकुलर इक्वेशन निकाल सकते हो। एक्स स्क्वायर ये रहा माइनस और माइनस माइनस फाइव हो जाएगा फाइव एक्स और अल्फा इंटू बीटा कितना है सिक्स है, तो हमारे पास जो है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आपके पास ये पॉलिनोमियल है जिसको डिवाइड किया हमने इस पॉलिनोमियल से, तो हमारा जो रिमाइंडर आता है ना वो निकल कर आता है टू एक्स प्लस थ्री, जो कि किसके इक्वल है पी एक्स प्लस क्यू के, तो आपको जो है p square plus q square जो है बताना है। अब इस वाले क्वेश्चन में इतना तामझाम दिया, लेकिन ज़रूरत मुझे जो है सिर्फ यहाँ से पड़ रही है। जो रिमाइंडर बचा टू एक्स प्लस थ्री, वो किसके इक्वल है, पी एक्स प्लस में क्यू के। तो हम इसके इक्विवेलेंट रख सकते हैं। इससे क्या है, ये टर्म इसके इक्विवेलेंट है, ये टर्म इससे इसके इक्विवेलेंट है, तो पी की वैल्यू तो टू है और क्यू की वैल्यू थ्री है। ओके, और हमें निकालना क्या है, पी स्क्वायर प्लस में क्यू स्क्वायर, तो फोर और ये नाइन, तो फोर और नाइन कितना आ जाएगा, थर्टीन। तो आपका फोर्टीन का क्वेश्चन, फोर्टीन क्वेश्चन जो है उसका आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स की cube plus one is divided by this then the possible degree of quotient. इन्होंने कहा है कि अगर आप एक्स स्क्वायर फाइव को, अब मतलब कि एक्स स्क्वायर फाइव से अगर आप एक्स की क्यूब प्लस वन को डिवाइड करो तो डिग्री ऑफ क्वोशेंट कितना, मतलब क्वोशेंट क्या आएगा वो नहीं, डिग्री ऑफ क्वोशेंट कितना आएगा। तो एक्स स्क्वायर है, एक्स की क्यूब है, इसको अगर आपको डिवाइड करना है तो आप एक्स से तो मल्टीप्लाई करोगे, एक्स से मल्टीप्लाई करोगे कोई पावर नहीं, इसका मतलब वन पावर है, तो पॉसिबल डिग्री ऑफ क्वोशेंट आपका कितना आ गया, वन आ गया। तो फिफ्टीन क्वेश्चन का आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है quadratic polynomial whose zeros are minus four and minus five. तो आपको क्वाड्रेटिक, अब देखिए इससे पहले जो है हमें डायरेक्ट सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दिया हुआ था, लेकिन यहाँ पे नहीं भी दिया हुआ है तो क्या हो गया, हम निकाल लेंगे। सम ऑफ जीरोस क्या हो जाएगा, alpha plus beta minus four plus में माइनस फाइव तो माइनस का नाइन, और अल्फा इंटू जब बीटा निकालेंगे तो फोर माइनस माइनस प्लस और तो आपका ट्वेंटी आ गया। अब दोनों चीज़ें आ गई, इक्वेशन जो है आपका निकल कर आएगा x square plus nine x plus में ट्वेंटी। फॉर्मूला मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में ही बताया हुआ है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। Given that one of the zeros of cubic polynomial, एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है जिसमें से कोई एक जो जीरोज है ना, मतलब कि given that one of the zeros of the cubic polynomial is zero, इसमें से एक जो पॉलिनोमियल है वो आपका जीरो है, तो आपको बताना है कि जो और दो जीरोज बच गए ना उसका प्रोडक्ट जो है वो आपका क्या होगा, ठीक है। तो क्यूबिक पॉलिनोमियल जो वैसे तो आपके सिलेबस में नहीं है लेकिन एग्जाम्पलर में है, तो इसके लिए ना आप एक चीज़ याद रखना कि जब भी क्यूबिक पॉलिनोमियल आ जाए ना तो अल्फा बीटा प्लस में बीटा गामा और गामा अल्फा, ये जो होता है ना वो सी अपॉन में ए के बराबर होता है। अब इसमें से इन्होंने कहा क्या कहा कि कोई एक जीरो जो है वो जीरो है, तो मैं हम क्या मान के चलते हैं कि अल्फा को मैंने मान लिया जीरो, तो अगर मैं यहाँ पे जीरो रखूँ तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, यहाँ पे भी ये जीरो हो जाएगा, बच क्या जाएगा बीटा और गामा। तो बीटा और गामा कितना हो जाएगा, सी अपॉन में ए के बराबर हो जाएगा। यही तो हमसे पूछा हुआ है कि अगर आपने किसी एक को जीरो मान लिया तो जो अदर अदर टू जीरोज बने, अल्फा को मैंने जीरो मान लिया तो और जो दो बचे उनका प्रोडक्ट कितना आ गया, सी अपॉन में ए आ गया। तो सेवनटीन क्वेश्चन का हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if zeros of polynomial x square plus Two a are alpha and two two upon में alpha, then find the value of a. आपके पास जो इन्होंने क्या कहा है कि एक तो आपके पास जीरोज है आपके पास अल्फ़ा और एक है टू अल्फ़ा, और साथ ही साथ जो है आपको ए की वैल्यू निकालनी है। इस इक्वेशन में मुझे ए कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पर, और हमारे पास इक्वेशन क्या होता है, A x square plus b x plus में सी, मतलब ये सी की ज़रूरत पड़ेगी जिस चीज़ में हमारा जो है उससे सही हो जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, जो आपका प्रोडक्ट ऑफ जीरोस होता है वो क्या होता है आपका सी अपॉन में ए होता है, और प्रोडक्ट मतलब जीरोस हमें कितने दिए हुए हैं, अल्फा और टू अपॉन में अल्फा। सी अपॉन में ए निकालेंगे यहाँ से तो टू ए और ए की वैल्यू यहाँ से वन, ठीक है। अल्फा से अल्फा कैंसिल, टू से टू कैंसिल, तो ए की वैल्यू जो है आपके पास वन आ जाएगा। तो एटीन क्वेश्चन का आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में, alpha and beta are the zeros of this function, find the value of k such that alpha square plus beta square is equal to forty. Okay, अब हमसे क्या कहा है कि alpha square plus beta square आपका फोर्टी है, तो आपको के की वैल्यू निकालनी है। थोड़ा सा क्वेश्चन जो है डिफिकल्ट है और स्टैंडर्ड लेवल का है, ठीक है। तो अभी देखिए सबसे पहले जो है ना मुझे इसी इक्वेशन से सबसे पहले हमें क्या करते हैं, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा निकाल लेते हैं। तो अल्फा प्लस बीटा निकालेंगे तो अल्फा प्लस बीटा क्या होता है आपका माइनस बी अपॉन में, तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो सिक्स अपॉन में सिक्स अपॉन में वन हो जाएगा, तो हम जो हमारा सिक्स हो गया, ठीक है ना, सिक्स अपॉन में वन हो गया तो इसका मतलब सिक्स हो गया। अल्फा इंटू बीटा निकालेंगे तो वो आपका सी अपॉन में है, तो के इंटू वन, तो इसका मतलब के निकल गया, ठीक है। और ध्यान से देखो तो आपके पास क्या दिया हुआ है, alpha square plus beta square की वैल्यू दे रखी है आपके पास फोर्टी। और अगर आपने ये फॉर्मूला आपको पता है कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी, तो इट मीन्स कि आपका A square plus B square को अगर अकेले छोड़ दें तो इधर A plus B square minus two A B बच जाएगा। तो जिस तरीके से ए और बी बचा हुआ है उस तरीके से अल्फा बीटा नहीं हो सकता क्या, अल्फा बीटा का स्क्वायर माइनस में टू अल्फा बीटा करें तो ये किसके बराबर रहेगा, alpha square plus beta square के, जो हमारे फोर्टी के बराबर है, ठीक है ना। अल्फा प्लस बीटा हम ऑलरेडी निकाल कर आए हैं six square minus two into alpha beta, तो two into k is equal to forty. इसको जो है फर्दर आप सॉल्व करोगे तो के की जो वैल्यू है ना फाइनल आपके पास माइनस टू आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बहुत ही इजी, इन्होंने कहा कि नंबर ऑफ जीरोस निकालना है पी एक्स का। जब आपसे पी एक्स पूछे ना, आप ये देखो कि ये जो एक्स्ट्रा आपको ये दिख रहा है, ये एक्स कितनी बार काटा है एक्स एक्सिस को, तो एक्स एक्सिस को एक बार, दो बार और तीन बार काट रहा है, इस वजह से जो है इसमें नंबर ऑफ जीरोस कितने आ जाएंगे, थ्री आ जाएंगे। तो ट्वेंटी का आपका डी ऑप्शन हो गया करेक्ट। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है हमारा, लाइन हमारे पास ये है और दूसरी लाइन ये है, और साथ में इन्होंने क्या कहा कि दोनों लाइनें जो है पैरेलल है। अगर पैरेलल है तो कंडीशन क्या होता है, पैरेलल लाइनों के लिए कंडीशन क्या है, ए वन अपॉन में ए टू बराबर तो होगा बी वन अपॉन में बी टू के, लेकिन बराबर नहीं होगा किसके, सी वन अपॉन में सी टू के, ठीक है, दिस इज द कंडीशन. और अगर हमें निकालना है इसमें के की वैल्यू, तो यहाँ पर ए वन अपॉन में ए टू अगर आप हम करें तो यहाँ पर थ्री अपॉन में टू और बी वन अपॉन में बी टू तो आपका ये टू के अपॉन में फाइव, ठीक है। इसको आप सॉल्व कर दीजिए तो जो हमारे पास के की वैल्यू कितनी आ जानी है, fifteen by four, and that is in the option number B. Next question है, अ फ्रैक्शन बिकम्स वन अपॉन में three when one is subtracted from the numerator and it becomes one by four when eight is added to its denominator, the fraction obtained is. एक ऐसा फ्रैक्शन, मान लीजिए फ्रैक्शन को ना हम एक्स अपॉन में वाई कर लेते हैं, मान लेते हैं, सपोज कर लेते हैं फ्रैक्शन वन अपॉन में थ्री हो जाता है, लेकिन जब हम न्यूमरेटर से वन को सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, न्यूमरेटर को मतलब कि एक्स माइनस वन कर देते हो तो आपका जो है ना फ्रैक्शन कितना हो जाएगा, वन अपॉन में थ्री हो जाएगा। इसको तो हमने लेट किया था, तो यहाँ से जो है एक इक्वेशन निकल कर आएगा, यहाँ से एक इक्वेशन निकल कर आएगा three x minus y is equal to three. और दूसरा इक्वेशन जो है हम बनाते हैं इस वाले लाइन से, जब इन्होंने कहा कि जब आप डिनोमिनेटर में ऐड करोगे ना, कितना एट ऐड करोगे तो उससे वन बाई फोर निकलेगा, तो इससे भी एक इक्वेशन निकल कर आएगा, दैट इज क्या, four x minus y is equal to eight. इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे ना तो x की वैल्यू जो है फाइव और y की वैल्यू ट्वेल्व निकलेगा, तो फ्रैक्शन फाइव बाई ट्वेल्व, पाँच बटे बारह, बाईसवें का आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम का कि रितु जो है दो बीस किलोमीटर दो घंटे में डाउन स्ट्रीम कवर कर सकती है और अप स्ट्रीम जो है दो घंटे में चार किलोमीटर ही हो पाएगा। तो आपको बताना है स्टिल वाटर में उसकी स्पीड कितनी है और करंट धारा की स्पीड कितनी है, ठीक है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। डाउन स्ट्रीम की आपको सिर्फ पता होना चाहिए, डाउन स्ट्रीम को क्या हम मान के चलते हैं कि दोनों स्पीड जुड़ रहा है तो x plus y kilometre per hour मान लेते हैं, ठीक है ना। और जो आपका अप स्ट्रीम होता है वो आपका क्या होता है, एक्स माइनस वाई, क्योंकि वो रोक रहा होता है। तो ये आप जो है एक एक तो इक्वेशन बना लो अप स्ट्रीम का और एक दूसरा बना लो डाउन स्ट्रीम का, ठीक है ना। अब फर्स्ट कंडीशन में क्या है कि डाउन स्ट्रीम में डाउन डाउन स्ट्रीम में अभी ये देखिए स्पीड कैसी रहेगी रितु की, एक्स प्लस वाई रहेगी, और कितना टाइम ले रही है, दो घंटे ले रही है, कितना डिस्टेंस कवर हो रहा है, ट्वेंटी कवर हो रहा है, ठीक है ना। तो इससे आपका एक इक्वेशन निकल जाएगा क्या, इसको इससे कैंसिल कर दो तो x plus y is equal to ten ही निकल जाएगा, x plus y is equal to ten, ये आपका फर्स्ट इक्वेशन निकल जाएगा, ठीक है। सेकंड कंडीशन अगर हम ले लें अप स्ट्रीम को लेकर तो x माइनस वाई, टाइम कितना लिया, दो घंटा लिया, और यहाँ पर चार किलोमीटर कवर कर लिया तो टू टू ज़ा फोर। तो ये इक्वेशन जो हो गया x minus y is equal to x minus y यहाँ पर रहेगा इज इक्वल टू टू, ये आपका सेकेंड इक्वेशन हो गया। फर्स्ट इक्वेशन सेकेंड इक्वेशन इन दोनों को सॉल्व करोगे तो x आपका सिक्स और y आपका फोर आएगा। तो ये हमारा जो है ट्वेंटी थ्री का आपका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। The angles of cyclic quadrilateral A B C D are this. Cyclic आपका जो दे रखा है कि आपका साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की खास बात क्या होती है, जैसे आपका एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, तो मतलब इन दोनों के एंगल को जोड़ो तो 180 आएगा और इन दोनों एंगल को जोड़ो तो 180 आ जाएगा, ठीक है। तो उस तरीके से यहाँ पर दो इक्वेशन बनेगा, ए को सी के साथ और बी को डी के साथ। तो ए की वैल्यू कितनी है सिक्स एक्स प्लस में टेन और सी की वैल्यू कितनी है एक्स प्लस वाई, ये आपका कितना होगा वन एटी के बराबर होगा, ठीक है ना। ये आपके वन एटी के बराबर होगा। सॉल्व करोगे तो आपके पास सेवन एक्स प्लस में y is equal to one seventy degree, यहाँ से फर्स्ट इक्वेशन आ जाएगा, ठीक है ना, वन सेवेंटी आपका फर्स्ट इक्वेशन। उसके बाद आपका बी के साथ डी, तो बी आपका क्या है फाइव एक्स है और डी जो है आपका थ्री वाई माइनस टेन है, ठीक है, थ्री वाई माइनस टेन है। तो आप इसको करोगे ये भी वन एट्टी के बराबर आएगा। तो यहाँ से भी एक इक्वेशन जो है हमारा निकल कर आएगा फाइव एक्स प्लस में three y is equal to one ninety. दोनों इक्वेशन को सॉल्व करो, यहाँ पर वन सेवेंटी है, ठीक है ना। तो दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व करोगे तो x की वैल्यू तो ट्वेंटी और y की वैल्यू थर्टी, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the pair of equation x plus two y plus this is equal and have, मतलब उनके उसके कितने टाइप के सोल्यूशन होंगे ये हमसे ले दे के पूछा हुआ है। सिर्फ और सिर्फ हमें कंपैरिजन करना है और आंसर जो है हमारा निकल जाएगा। तो जब इसको आप निकालोगे ना तो मतलब कि ए वन अपॉन में ए टू, तो ये भी आपका जो है वन अपॉन में माइनस थ्री रहेगा और बी वन अपॉन में बी टू तो आपका टू बाई माइनस सिक्स, तो ये भी वन अपॉन में माइनस थ्री रहेगा। लेकिन C one by C two आपका कितना रहेगा फाइव अपॉन में वन रहेगा। तो ये दोनों तो बराबर हुए लेकिन ये बराबर नहीं हुआ, तो ये कंडीशन कौन सी आ गई पैरेलल लाइन वाली हो गई। और पैरेलल लाइन में क्या होता है कोई भी सोल्यूशन नहीं होता, तो आपका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर ये वाली कंडीशन होगी ए वन अपॉन में ए टू बराबर तो है बी वन अपॉन में बी टू के, लेकिन सी वन सी टू के बराबर नहीं है। लाइनें होंगी पैरेलल, अगर लाइनें पूछते तो पैरेलल लाइन, और पैरेलल लाइन का कोई भी सोल्यूशन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फादर की जो एज है वो सिक्स टाइम है उसके बेटे की एज के, और चार साल बाद अगर हम देखें तो फादर की जो एज है ना वो चार गुनी हो जाएगी। तो आपको बताना है प्रेजेंट एज फादर और सन का कितना होगा। ओके, तो फादर की एज को सपोज करो कि हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है ना। फादर की एज को एक्स मान लिया और सन के एज को अगर हमने वाई मान लिया, तो पहला कंडीशन तो अभी यही है कि प्रेजेंट एज से जो फादर की एज है ना वो उसके बेटे के छः गुने है। तो फर्स्ट इक्वेशन तो यहीं से हो गया। सेकेंड इक्वेशन क्या है, चार साल बाद, चार साल बाद ये भी चार साल बड़ा हुआ, ये जो इस, इसके फादर हैं ये भी चार साल बड़े होंगे, लेकिन फिर इसकी उम्र कितनी हो जाएगी, चार गुनी हो जाएगी, ठीक है ना। तो इससे जो हमारा इक्वेशन निकल कर आएगा आ, वो हमारा क्या निकल जाएगा, x minus four y is equal to twelve. ये सेकेंड इक्वेशन है। अब इसमें क्या कर लो ना, सेकेंड इक्वेशन में x की वैल्यू पुट कर लो, तो आपका जो है ना x की वैल्यू तो थर्टी सिक्स और जबकि y की वैल्यू सिक्स आएगा, तो फादर का एज थर्टी सिक्स और बेटे का एज जो है सिक्स आएगा, तो सिक्स और थर्टी सिक्स आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर twenty seven. Twenty seven में हमसे बोला हुआ है कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जो आपको बताना है कि ये किस टाइप के लाइंस हमें देगा। इसमें क्या करना है, हमें इक्वेशन को सॉल्व भी करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो है इक्वेशन कैसा होना चाहिए, बराबर में जीरो होना चाहिए। तो बराबर में जीरो नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। Four x plus three y minus one है, माइनस फाइव को भी अगर हम इधर ही बुला के ले आए तो माइनस सिक्स बराबर जीरो हो जाएगा। और ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, ट्वेल्व एक्स प्लस में नाइन वाई माइनस का fifteen is equal to zero. अब इसको कंपैरिजन करो, कंपैरिजन करोगे तो ए वन जो है आपका ए वन अपॉन में ए टू इक्वल होगा बी वन अपॉन में बी टू के, लेकिन इक्वल नहीं होगा सी वन अपॉन में सी टू के, जिस वजह से लाइनें कैसी होगी, पैरेलल लाइन होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the system this and this has infinitely many solution. मतलब इनफाइनेटली मेनी सोल्यूशन है, इसका मतलब क्या है, जब मेनी सोल्यूशन होता है ना तो उसकी कंडीशन क्या होती है आपकी कि जो है ना ए वन अपॉन में A two, B one upon में बी टू और सी वन अपॉन में सी टू, तीनों के तीनों ही बराबर होते हैं, तीनों के तीनों बराबर होते हैं। और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमें वैल्यू रखनी है और यहाँ पर जो है हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये देखिए ए वन अपॉन में ए टू को अगर मैं निकालूँ तो टू और यहाँ पे क्या आ जाएगा two a, B one upon में बी टू निकालूँ तो थ्री और इसके साथ क्या है ए प्लस सिक्स। इसको लेकर जो है ना क्रिस क्रॉस करके सॉल्व करो तो बी बराबर जो है आपका टू ए, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है sum of digit of two digit number. दो डिजिट नंबर का जो सम है ना वो नाइन है, ट्वेंटी सेवन को अगर हम ऐड करते हैं तो डिजिट जो है रिवर्स हो जाता है, तो आपको बताना है कि वो नंबर है क्या। इस वाले क्वेश्चन में जो है हम यूनिट प्लेस को मान लेते हैं क्या, एक्स मान लेते हैं, ठीक है ना। यूनिट प्लेस को हमने मान लिया कि यूनिट प्लेस पे जो डिजिट है ना वो एक्स है और टेंस प्लेस पे जो है वो कितनी है, वाई है। ओके, एक यहाँ पर हमने मान लिया। और फर्स्ट इक्वेशन हम यहाँ से बना सकते हैं कि दोनों डिजिट का जो सम है वो नाइन है, तो x plus y is equal to nine है। अब दूसरा कंडीशन क्या बोला, अब देखिए आपके पास अगर यूनिट प्लेस को आपने एक्स माना है, टेंस प्लेस को वाई माना है, तो इससे अगर आप नंबर निकालोगे तो इसका नंबर क्या हो जाएगा, इसका नंबर हो जाएगा आपका टेन वाई प्लस एक्स। अब इनमें इन्होंने क्या कहा, इसमें अगर सत्ताईस जोड़ दो ना तो रिवर्स हो जाएगा, इसका मतलब रिवर्स हो गया वो क्या हो जाएगा, टेन एक्स प्लस में वाई हो जाएगा। और यहाँ पर इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास नाइन वाई प्लस में twenty seven is equal to nine x आ जाएगा, ठीक है। और ये सारा सब कुछ क्या हो रहा है, नाइन से डिवाइड हो रहा है। इसका मतलब इस इक्वेशन को अगर हम सिंप्लीफाई करना चाहें तो हमारे पास सिंप्लीफाई होकर क्या आ जाएगा, y plus three is equal to x आ जाएगा। अब आपके पास एक इक्वेशन ये है, एक इक्वेशन ये है, दोनों इक्वेशन को सॉल्व कीजिए, आपके पास जो है x आएगा सिक्स और y आएगा थ्री, तो नंबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा थर्टी सिक्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहा के पास एक और दो रुपये के कॉइन है, टोटल नंबर ऑफ कॉइन जो है वो उसके पास पचास है। मान लो एक रुपये इस वाले कॉइन को मैंने एक्स मान लिया और दो रुपये वाले कॉइन को मैंने वाई मान लिया, तो दोनों नंबर ऑफ कॉइन उसके पास कितने हैं, फिफ्टी है। और अमाउंट में इन्होंने क्या बोला, अब एक रुपये से तो एक ही अमाउंट बन पाएगा ना, तो एक एक्स का तो एक्स ही रहेगा, लेकिन दो रुपये वाले से दो गुना वाई इज इक्वल टू टोटल रुपये कितने हैं उसके पास पचहत्तर है, तो एक्स प्लस में two y is equal to seventy five. First equation ये है, सेकंड इक्वेशन ये है, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो एक्स और वाई दोनों ही ट्वेंटी फाइव निकलेगा, तो आपका जो है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन द गिवन फिगर आपको बताना है कि एरिया ऑफ ए ओ पी क्या होगा, ठीक है ना। ये आपके B O Q, B O Q का एरिया जो है आपको 150 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है, आपको निकालना है क्या ए ओ पी का। साथ में पी ओ की वैल्यू जो है सेवन है और ओ क्यू की वैल्यू जो है फाइव है। कुछ भी आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता है इसके स्क्वायर के ये इक्विवेलेंट होगा, ठीक है ना, इसके स्क्वायर के इक्विवेलेंट होगा तो हम जो है इसको ये वैल्यू आराम से रख सकते हैं। अब ए ओ पी जो है वो तो हमें निकालना ही है, ठीक है ना, तो एरिया ऑफ ए ओ पी तो निकालना ही है, और एरिया ऑफ बी ओ क्यू कितना दे रखा है हमें, डेढ़ सौ दे रखा है। ए ओ पी की इक्विवेलेंट साइड कौन सी है, सेवन है, और बी ओ क्यू की इक्विवेलेंट साइड फाइव है। इसको आप सॉल्व कर लोगे ना तो एरिया ऑफ जो आपका ट्राइंगल ए ओ पी आएगा वो कितना आ जाएगा आपका 294 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो 31 का आपका बी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है 32 वाला, area of equilateral triangle with side length A. आपको एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल बताना है जिसका कि साइड जो है ना वो ए है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो एरिया होता है वो आपका कितना होता है, रूट थ्री अपॉन में फोर ए का square. Option number C correct हो जाएगा। और बाकी अगर आपसे इक्विलेटरल एरिया का मतलब इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट पूछ लेना तो वो होता है आपका रूट थ्री अपॉन में टू ए, ये भी आप चीज़ याद रखो, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में, डायगोनल ऑफ अ रोम्बस, कोई जो रोम्बस है उसका डायगोनल कितना है, सिक्सटीन है और ट्वेल्व है, ठीक है, सिक्सटीन है और ट्वेल्व है। आपको साइड ऑफ रोम्बस निकालना है, ये निकालना है। अगर ये पूरा सोलह है तो ये आठ हो गया और पूरा बारह है तो ये छः हो गया। पाइथागोरस थ्योरम से ये कितना आ जाएगा, टेन सेंटीमीटर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है side of two similar triangle, दो साइड सिमिलर ट्रायंगल जो है ना उसके साइड का रेशो कितना है, फोर रेशो नाइन है, तो उसके एरिया का रेशो कितना होगा, स्क्वायर कर दो दोनों का, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, नाइन नाइन ज़ा एटी वन, तो आपका जो है थर्टी फोर का आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक ट्राइंगल एबीसी है जिसमें ए बी इतना है, ए सी इतना है, बी सी इतना है, तो आपको बताना है कि एंगल बी कितना होगा, ठीक है ना। आप आप ये देख लो कि सबसे बड़ी भुजा यहाँ पर कौन सी है, सबसे बड़ी कितनी है, ट्वेल्व है, तो क्यों ना हम इसको ये मान के चलें कि ये नाइन्टी डिग्री बना रहा हो, क्या पता ये ट्वेल्व है, ठीक है ना, ये सिक्स रूट थ्री और ये सिक्स है, और अगर यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम मेरा अप्लाई हो जाता है तो इसका मतलब है कि ये जो आपका एंगल बी हो जाएगा वो कितना हो जाएगा हमारा 90 डिग्री का हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर जब आप इसको करोगे ना, सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो छः छिक छत्तीस, छत्तीस और तिया एक सौ आठ, और यहाँ पर छः छिक छत्तीस, इन दोनों को जोड़ोगे तो आपका एक सौ चवालीस जो कि बारह के स्क्वायर के बराबर होता है, मतलब पाइथागोरस बिल्कुल अप्लाई हो रहा है, तो एंगल बी हमारा कितना होगा 90 डिग्री हो जाएगा। अब गाइस अब क्या करते हैं ना, मैथ्स में क्योंकि मैथ्स से थोड़ा सा ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, एनर्जी कंज्यूमिंग भी है, तो हम इस वीडियो को जो है तीन पार्ट में कवर करेंगे। थर्टी फाइव इसमें हो गया, नेक्स्ट में हम थर्टी फाइव कर लेंगे और लास्ट में थर्टी क्वेश्चन कर लेंगे। तो जब तक जो है वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, वीडियो और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी क्लिक कर लेनी है ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले और जो है आप सारी वीडियो को फटाफट से देख सको। आपके एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल है कि क्वेश्चन जो है गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है।